कंप्यूटर क्लास 12 के अंतर्गत data communication and networking, data का संचार और नेटवर्किंग प्रणाली पर आज हम बात करेंगे। मैं हूं राजेश्वर और आप सभी का हम फिर से स्वागत करते हैं कंप्यूटर की इस क्लास में। मुख्य रूप से data communication और नेटवर्किंग, डेटा संचार और नेटवर्किंग के अंतर्गत आज हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि सिग्नल्स क्या होते हैं, इस सिग्नल्स को हम प्रसारित करने के लिए किन किन माध्यमों का उपयोग करते हैं, ये माध्यम या चैनल्स मुख्य रूप से कौन-कौन से हैं। इसी बेसिक इंट्रोडक्शन पर आज का यह क्लास आधारित रहेगा। इसके नेक्स्ट क्लास में फिर हम ये भी जानेंगे कि नेटवर्क का जो टोपोलॉजी है वो नेटवर्क टोपोलॉजी कैसे बनता है, उसके प्रकार कौन-कौन से हैं और वहाँ से कौन-कौन से प्रश्न अभी तक पूछे गए हैं और कौन से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इन्हीं बिंदुओं पर हम डिस्कस करते हुए आज का क्लास प्रारंभ करते हैं। Computer class 12 data communication and networking, data संचार और नेटवर्किंग प्रणाली। क्लियर? चलिए आगे बढ़ें। हम सबसे पहले तो ये जानने का प्रयास करेंगे कि भाई डेटा संचार वास्तव में क्या है, डेटा संचार हम किसे कहते हैं, है ना, डेटा का संचार हम किसे कहते हैं, डेटा नेटवर्किंग। अब देखो बात को थोड़ा समझना, डेटा नेटवर्किंग में बहुत ही आ, सरल बात है इसको समझना। जैसे कि यहाँ पर सपोज एक कंप्यूटर है और ये एक कंप्यूटर सिस्टम है, इसको हम टर्मिनल मान के चलते हैं, इसको हमने टर्मिनल ए नाम दे दिया, इसको टर्मिनल बी नाम दिया। अब टर्मिनल ए से टर्मिनल बी और टर्मिनल बी से टर्मिनल ए तक हमको सूचनाओं को, इंफॉर्मेशंस को क्या करता है, इंफॉर्मेशंस को क्या करना है, ट्रांसमिट करना है। इंफॉर्मेशन का, या फिर आप कह सकते हैं इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन करना है, इंफॉर्मेशन का ट्रांसमिशन करना है। सपोज टर्मिनल ए से टर्मिनल बी में या टर्मिनल बी से टर्मिनल ए की ओर आप सूचनाओं का ट्रांसमिशन कर रहे हैं और इसी ट्रांसमिशन को, इन्हीं सूचनाओं के आदान प्रदान को एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक जिन माध्यमों से हम सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं, इस पूरी की पूरी प्रक्रिया को ही हम डेटा नेटवर्किंग कह देते हैं या data networking, data networking communication के नाम से भी इसको हम लोग पुकारते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आप एक आध पिक्चर देखिएगा ताकि आपको आसानी से ये और अच्छे से समझ में आ जाए। लाइक यहाँ पर आप देखिएगा, ये एक बढ़िया एग्जाम्पल हो सकता है यहाँ पर। जैसे कि इसे हम यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं, है ना। अब देखो, अब देखिए यहाँ पर देखो एक कोई सर्वर कंप्यूटर यहाँ पर लगा रखे हैं। इस सर्वर कंप्यूटर में आप देखना बहुत सारे, फिर इसी कंप्यूटर से हम जैसे गूगल का होता है ना, तो गूगल के एक सर्वर कंप्यूटर लगा दिया गया, वहाँ से बहुत सारे डेटा को हम अपलोड कर रहे हैं, डाउनलोड कर रहे हैं या ब्राउज कर रहे हैं, सर्फ कर रहे हैं। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि हम डेटा नेटवर्किंग के माध्यम से बहुत सारे इन्फॉर्मेशन का आदान प्रदान कर सकते हैं, है ना। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डेटा नेटवर्किंग प्रणाली कह देते हैं। क्लियर है? अब देखो ये डेटा का नेटवर्किंग क्या है ये तो आप लोग समझ पाए हैं। अब भाई हमको ये समझने का प्रयास करना है कि ये जो है ना डेटा को एक स्थान से टर्मिनल ए से टर्मिनल बी या सर्वर से बहुत सारे टर्मिनल्स तक पहुंचाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं। यहाँ पर देखो ये पहुंचाने के लिए कुछ ना कुछ माध्यम का उपयोग किया जा रहा है। एक तो तार के माध्यम से, एक बेतार के माध्यम से। तो तार और बेतार के माध्यम से सूचनाओं का लेन देन करने के लिए हम सिग्नल्स का प्रयोग करते हैं, है ना, सिग्नल्स का प्रयोग करते हैं। तो ये सिग्नल्स वास्तव में क्या हैं और सिग्नल्स जो हैं मुख्य रूप से कितने प्रकार के हैं, इसको हम लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे। data communication में सिग्नल का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। सिग्नल डेटा में, डेटा के ट्रांसमिशन के लिए सिग्नल का बहुत बड़ा रोल होता है। अब देखिए सिग्नल्स की अगर हम बात करें, अगर हम सिग्नल्स की बात करें, ध्यान दीजिएगा, सिग्नल्स ना मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। सिग्नल्स ना मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से तीन प्रकार के सिग्नल होते हैं, ध्यान से देखिएगा। एक सिग्नल का नाम है एनालॉग सिग्नल। क्या? एनालॉग सिग्नल। एक होता है हाइब्रिड सिग्नल, हाइब्रिड सिग्नल, और तीसरा होता है डिजिटल सिग्नल। क्या? डिजिटल सिग्नल। देखो सिग्नल्स का नाम आप लोग को याद रखते जाना है। पहला सिग्नल का नाम हमने क्या कहा? एनालॉग सिग्नल, फिर हाइब्रिड सिग्नल और डिजिटल सिग्नल। मुख्य रूप से जो एनालॉग सिग्नल है, एनालॉग सिग्नल एक प्रकार का रेडियो वेव ऑफ डेटा कहलाता है। यानी कि एनालॉग सिग्नल का उपयोग जो है रेडियो वेव के रूप में होता है, है ना। एनालॉग सिग्नल को किस माध्यम के लिए उपयोग करते हैं? रेडियो वेव के लिए, रेडियो वेव ऑफ डेटा के रूप में इसका हम लोग उपयोग करते हैं। This is a radio wave of data, Radio wave of data. तो मुख्य रूप से हम देखे हैं, देखते हैं कि एनालॉग सिग्नल जो है टेलीफोनिक सिस्टम में, टेलीफोनिक सिस्टम में है ना, टेलीफोनिक प्रणाली में, टेलीफोन में इसका मुख्य रूप से उपयोग किया जाता रहा है। तो एनालॉग सिग्नल जो है रेडियो वेव सिग्नल होता है, टेलीफोन लाइंस में इसका जनरली उपयोग किया गया, टेलीफोनिक सिस्टम में, टेलीफोनिक लाइंस में इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग किया गया है। हाइब्रिड सिग्नल मुख्य रूप से हम देखते हैं कि हाइब्रिड सिग्नल जो है डिजिटल और एनालॉग दोनों प्रकार के सिग्नल को हम हाइब्रिड सिग्नल कहते हैं। यानी कि हाइब्रिड सिग्नल, सिग्नल में digital plus analogue signal, digital plus analogue signal दोनों यहाँ पर सम्मिलित होते हैं। वहीं अगर हम डिजिटल सिग्नल की बात करें तो डिजिटल सिग्नल जो है इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ऑफ डेटा कहलाता है। ये जनरली बाइनरी फॉर्म में होता है, ये जनरली बाइनरी फॉर्म, बाइनरी फॉर्म में होता है, बाइनरी फॉर्म में, बाइनरी फॉर्म में मतलब शून्य और वन के रूप में होता है। और इस सिग्नल को हम इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ऑफ डेटा कह देते हैं, electronic form of data, electronic form of data. तो आप लोग अब समझ गए होंगे। अगर अभी कभी आपसे पूछा जाए कि मुख्य रूप से सिग्नल कितने प्रकार के होते हैं तो आप आसानी से बता पाएंगे कि सिग्नल जो है तीन प्रकार के होते हैं, एनालॉग सिग्नल, हाइब्रिड सिग्नल और डिजिटल सिग्नल। जो एनालॉग सिग्नल है ये डेटा का रेडियो फॉर्म होता है, जो कि मुख्य रूप से टेलीफोनिक लाइंस में इसका उपयोग हम करते हैं। हाइब्रिड सिग्नल जो है मेडिकल इत्यादि क्षेत्रों में इसका उपयोग किया जाता है। डिजिटल और एनालॉग सिग्नल दोनों का समावेश इसमें होता है। और ब्रॉडबैंड में मुख्य रूप से जो मोडेम होता है, मोडेम, मोडेम, तो मोडेम मुख्य रूप से सिग्नल कन्वर्टर का काम करता है। तो जो मोडेम होता है इसका बढ़िया एग्जाम्पल है, मोडेम में हम सिग्नल कन्वर्टर का काम करते हैं, analogue to digital and digital to analogue. आ, उसको हम मुख्य रूप से मोडेम में समझने का प्रयास करेंगे नेक्स्ट जब भी क्लासेस होगा उसमें। डिजिटल सिग्नल जो है मुख्य रूप से बाइनरी फॉर्म में होता है और ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ऑफ डेटा कहलाता है।
रेडियो फॉर्म ऑफ डेटा अगर पूछा जाए तो एनालॉग सिग्नल है। इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म ऑफ डेटा भी आपसे पूछा जाए तो आप कहेंगे वह डिजिटल सिग्नल होता है। और यही आपके एग्जाम में मुख्य रूप से पूछे जाते हैं आपके क्वेश्चन के रूप में। अब हम ये देखेंगे कि ये सिग्नल तो हो गया, अब इन सिग्नल को हम किसी माध्यम के थ्रू ही ना पहुंचाएंगे, तो हम एक चैनल्स को पढ़ेंगे, है ना। हम सिग्नल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए चैनल्स पर बात करेंगे, चैनल्स को समझने का प्रयास करेंगे, है ना। Communication channel, now we are going to learn about communication channel. Communication channel, communication channel पर हम लोग बात करना चाहते हैं। देखिए, communication चैनल की अगर हम बात करें, अगर हम communication चैनल को समझने का प्रयास करें तो इसे भी हम तीन प्रमुख प्रकार के संचार चैनलों को समझ सकते हैं। communication चैनल मतलब संचार चैनल होता है। तीन प्रकार के प्रमुख संचार चैनल होते हैं, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स चैनल। ठीक है, तीन प्रकार के यहाँ पर हम चैनल पर डिस्कस करेंगे। तीन प्रकार के प्रमुख चैनल कौन-कौन से हैं आप ध्यान से देखिएगा। तीन प्रकार के प्रमुख चैनल कौन-कौन से हैं भाई? Simplex communication channel, simplex communication channel, half duplex communication channel, duplex communication channel और full duplex communication channel, full duplex communication channel, है ना। communication चैनल के संदर्भ में हम देख रहे हैं तीन प्रकार के communication चैनल हैं, simplex channel, half duplex channel और फुल डुप्लेक्स चैनल। जहां हम सिंप्लेक्स चैनल की बात करते हैं तो सिंप्लेक्स चैनल में एक सेंडर और रिसीवर होता है मुख्य रूप से। यहाँ ध्यान दीजिएगा, सपोज ए एक सेंडर है और बी जो है रिसीवर है, इसे हम सेंडर कहते हैं, सेंडर, और ही इज रिसीवर।
अब देखिए, सेंडर मतलब कि प्रेषक है, प्रेषक, और रिसीवर मतलब प्राप्तकर्ता। मैं सब में हिंदी में नहीं लिखूंगा, आप लोग एक जगह लिख दिया हूं तो हर बार हम सेंडर रिसीवर कहेंगे तो आपको ये नाम याद रखना है। देखो होता क्या है ना, सिंप्लेक्स चैनल में जो सिग्नल का संचार होगा वो एक ही वे में होता है, सर्वदिशात्मक नहीं हो सकता, एक सिंगल वे में होगा। यानी कि उदाहरण के लिए आप कह सकते हैं आ, रेडियो है ना, आप रेडियो को ले सकते हैं, रेडियो स्टेशन को ले सकते हैं, है ना। एग्जाम्पल में आप रेडियो स्टेशन को ले सकते हैं, रेडियो स्टेशन मतलब इसमें सिग्नल का जो communication है, फ्लो है, वो केवल एक ही दिशा में होता है। होता है कि नहीं होता है आप लोग बताओ। देखो रेडियो में केवल आप सुनते हो, आप जो बोलोगे वो सुनेगा क्या? अरे भाई रुक जाओ थोड़ा सा, हम भी बोल रहे हैं, हमारी भी बात सुन लो, ऐसा होता है क्या? नहीं होता है। तो रेडियो में आप केवल सुन सकते हो। तो ये किस प्रकार का communication चैनल है? सिंप्लेक्स प्रकार का communication चैनल होता है। ठीक इसी प्रकार से अगर हम हाफ डुप्लेक्स चैनल की बात करें तो हाफ डुप्लेक्स चैनल को भी समझने के लिए हम कुछ इसी प्रकार का एग्जाम्पल लेते हैं, ए और बी। अब देखिए ये एक ए कौन अभी सेंडर है और बी कौन है, रिसीवर है। प्रेषक और प्राप्तकर्ता, प्रेषक और प्राप्तकर्ता। अब देखना हाफ डुप्लेक्स चैनल में होता क्या है, दोनों तरफ दोनों दिशाओं में जो है सिग्नल का प्रवाह हो सकता है, लेकिन एक साथ दोनों तरफ सिग्नल का प्रवाह नहीं हो सकता। जैसे कि ए के माध्यम से अगर सिग्नल बी तक गया, उसके बाद बी अगर सिग्नल प्रवाहित करे, करेगा, ट्रांसमिट करना चाहेगा तो फिर ए तक आएगा। लेकिन एक साथ अगर दोनों को सिग्नल को ए और बी दोनों एक साथ अगर सिग्नल को प्रवाहित करना चाहेंगे तो कोलिजन हो जाएगा, संघर्ष हो जाएगा। मतलब कि कहने का मतलब है डिस्टर्बेंस पैदा हो जाएगा। आप सोचो ना, फोन में एक साथ अगर दोनों तरफ से बात किया जाए तो communication होगा क्या? वो communication ही निकाल आएगा। क्यों ना उसको आपकी बातें समझ में आई ना आपको उनकी बातें समझ में आई। तो इस प्रकार से जो टेलीफोन लाइन होते हैं मुख्य रूप से, है ना, जो टेलीफोन लाइन होते हैं, टेलीफोन लाइंस में हम देखते हैं, इसका बढ़िया एग्जाम्पल है टेलीफोन। तो टेलीफोन लाइंस में हम लोग देखते हैं कि ये हाफ डुप्लेक्स चैनल होते हैं जहां पर सिग्नल का प्रवाह जो है दोनों दिशाओं में होता है, लेकिन एक साथ नहीं हो सकता। मतलब कि अगर ए सिग्नल ट्रांसमिट कर रहा है तो बी को शांत रहना पड़ेगा, बी ट्रांसमिट कर रहा है तो ए को शांत कर रहना पड़ेगा। यानी कि आप यूं कह सकते हैं कि सेंडर हो सकता है और यही रिसीवर भी हो सकता है, और यह रिसीवर के साथ साथ सेंडर भी हो सकता है, ठीक, सिग्नल्स का। हम फुल डुप्लेक्स चैनल की बात करें तो फुल डुप्लेक्स चैनल में दोनों दिशाओं में एक साथ डेटा का communication किया जा सकता है, है ना। यानी कि हम फुल डुप्लेक्स चैनल की बात करें तो एक हम सेंडर ले लेंगे, फिर एक है रिसीवर। अब इसको हम इस प्रकार से साइन ले सकते हैं, है ना। ये सेंडर भी है, यही रिसीवर भी है, ये रिसीवर है प्राप्तकर्ता, और यही प्रेषणकर्ता भी है, है ना। यानी कि इसका बढ़िया एग्जाम्पल क्या हो सकता है, इसका बढ़िया एग्जाम्पल होता है हमारा वायरलेस फिडिलिटी, वायरलेस फिडिलिटी, है ना। यानी कि वायरलेस फिडिलिटी के माध्यम से हम लोग देखते हैं कि सर्वदिशात्मक सभी दिशाओं में आप उसी में डाउनलोड भी कर रहे हो, उसी में अपलोड भी कर रहे हो, किसी प्रकार का कोई बाउंडेशन आ रहा है क्या? कोई बाउंडेशन नहीं आ रहा है, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है। तो फुल डुप्लेक्स चैनल में क्या होता है, सिग्नल को सभी दिशाओं में या दोनों दिशाओं में, सिग्नल को दोनों दिशाओं में एक साथ कम्युनिकेट किया जा सकता है। सिग्नल को दोनों दिशाओं में एक साथ कम्युनिकेट करने वाला जो चैनल है, माध्यम है, उसको हम फुल डुप्लेक्स चैनल कहते हैं। दोनों दिशाओं में तो होगा लेकिन एक साथ नहीं होगा, उसे हम क्या कहेंगे, हाफ डुप्लेक्स चैनल। लेकिन केवल सिंगल डायरेक्शन में अगर हम सिग्नल का प्रवाह करें तो इस प्रकार के चैनल को हम सिंप्लेक्स चैनल के नाम से जानते हैं। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये communication चैनल आपको इजली समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम बात करना चाहते हैं communication मीडिया के विषय में। आप सिग्नल समझ गए, सिग्नल के बाद आपने क्या जाना, चैनल क्या होते हैं। अब हम मीडिया को जानने का प्रयास करेंगे। Communication मीडिया, communication मीडिया, संचार माध्यम कहते हैं इसको हम, है ना, संचार माध्यम कह देते हैं। क्लियर? इसे हम कहते हैं संचार माध्यम। संचार के कौन-कौन से माध्यम होते हैं? देखिए भाई, संचार के ना दो प्रकार के प्रमुख माध्यम हैं, एक guided and unguided, guided media and unguided media, wired media या वायरलेस मीडिया आप इसको कह सकते हैं। गाइडेड मीडिया, अनगाइडेड मीडिया, है ना। पहला होता है गाइडेड मीडिया, गाइडेड मीडिया, इसे ही हम वायर्ड मीडिया भी कह देते हैं, वायर्ड मीडिया कह देते हैं, है ना। और दूसरा होता है अनगाइडेड मीडिया, इसे ही हम वायरलेस मीडिया भी कह देते हैं, वायरलेस मीडिया भी कह देते हैं। अब इसको आप कैसे समझेंगे? गाइडेड मीडिया में जब भी हम संचार करेंगे तो इसके लिए हमको फिजिकल वायर की ज़रूरत पड़ेगी, है ना, फिजिकल वायर्स की ज़रूरत पड़ती है, मतलब तारों की ज़रूरत पड़ती है, तारों की ज़रूरत पड़ती है। क्लियर? और इसके अपोजिट क्या होगा अनगाइडेड या वायरलेस मीडिया में? communication के लिए किसी भी प्रकार की, communication के लिए किसी भी प्रकार की, किसी प्रकार की फिजिकल वायर, फिजिकल वायर्स की आवश्यकता नहीं होती, की आवश्यकता नहीं पड़ती, आप कह लीजिए, है ना, आवश्यकता नहीं पड़ती। इस प्रकार से हमने जाना संचार माध्यम को, communication मीडिया को, गाइडेड मीडिया और वायर्ड मीडिया जो फिजिकल वायर के माध्यम से communication स्थापित करता है, अनगाइडेड मीडिया, वायरलेस मीडिया जिसमें किसी प्रकार की कोई फिजिकल वायर की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ये बेतार माध्यम कह देते हैं, इसी को हम बेतार माध्यम कह देते हैं, बेतार माध्यम कह देते हैं, यानी किसी प्रकार के हमको वायर की ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ रही है। क्लियर? चलिए एक एक करके हम इसी को समझते हैं। सबसे पहले हम गाइडेड मीडिया या वायर्ड मीडिया को जान लेते हैं। गाइडेड मीडिया या वायर्ड मीडिया, गाइडेड मीडिया या वायर्ड मीडिया, है ना, वायर्ड मीडिया, गाइडेड मीडिया या वायर्ड मीडिया। सबसे पहले हम लोग इसी को समझने का प्रयास करेंगे। आप इसका आ, मतलब परिभाषा तो जान गए हैं, गाइडेड मीडिया या वायर्ड मीडिया या टेक्नोलॉजी। इसका मतलब है कि इसमें हम देखते हैं कि तार की आवश्यकता पड़ती है, फिजिकल वायर की आवश्यकता पड़ती है। सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि इसमें हमें फिजिकल वायर की आवश्यकता पड़ती है। Needed physical wire, needs physical wire, फिजिकल वायर्स, है ना, तारों के माध्यम से हम इस टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हैं communication का संचार करने के लिए। देखिए इसमें हम तीन प्रमुख गाइडेड मीडिया पर बात करेंगे। There are three major guided media or wire media which is very important to communicate signals by the channel through wired media. तो ये तीन प्रमुख रूप से टेक्नोलॉजी क्या है वायर्ड मीडिया के माध्यम से, इसको आप देखिए। इन तीन प्रमुख टेक्नोलॉजी को हम समझने का प्रयास कर रहे हैं। तीन प्रमुख टेक्नोलॉजी क्या है, तीन प्रमुख टेक्नोलॉजी क्या है? सबसे पहला ध्यान में रखेंगे ईथरनेट या twisted pair cable. Ethernet, Ethernet और ट्विस्टेड, ट्विस्टेड पेयर केबल, है ना, twisted pair cable, Ethernet और ट्विस्टेड पेयर केबल। दूसरा होता है कोएक्सियल केबल, है ना, कोएक्सियल केबल, कोएक्सियल केबल। और तीसरा होता है fibre optics cable, fibre optics cable. ठीक, इन सबका नाम आप लोगों ने कहीं ना कहीं सुना होगा। ईथरनेट और twisted pair cable, coaxial cable और फाइबर ऑप्टिक्स केबल। मैं अभी एक एक करके समझाऊंगा भी इसको और, और अच्छे से समझेंगे। जो ईथरनेट या ट्विस्टेड पेयर केबल होते हैं मुख्य रूप से लेन नेटवर्क में इसका हम लोग प्रयोग करते हैं। इसका प्रयोग हम लोग कहाँ पर करते हैं? लेन टेक्नोलॉजी में करते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क में करते हैं। जनरली इसके लिए हम एक केबल का उपयोग करते हैं जिसको हम आर जी फोर्टी फाइव कहते हैं, आर जी फोर्टी फाइव केबल कहते हैं। इस केबल को हम लोग क्या बोलते हैं? आर जे फोर्टी फाइव केबल कहते हैं, है ना। लोकल एरिया नेटवर्किंग में हम मुख्य रूप से ईथरनेट का उपयोग करते हैं। अब देखिए ईथरनेट को आप थोड़ा सा यहाँ से देख भी सकते हैं। ईथरनेट, आ, जो केबल होता है, ईथरनेट केबल, ईथरनेट केबल पर अगर हम बात करें, ईथरनेट केबल, है ना, ईथरनेट केबल। अब देखिए ईथरनेट केबल कुछ इस प्रकार से आपको नजर आता है। ईथरनेट केबल कुछ इस प्रकार से होता है। हम इसे यहाँ पर कॉपी कर लेते हैं, है ना। अब देखिए ईथरनेट केबल कुछ इस प्रकार से होता है, आप देख पा रहे हैं।
ये आर जे फोर्टी फाइव केबल है एक प्रकार से, है ना। वहीं अगर हम बात करें कोएक्सियल केबल की, तो कोएक्सियल केबल जनरली इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है आप जान गए, लैन में लोकल एरिया नेटवर्क फैलाने के लिए, डेवलप करने के लिए इसका हम उपयोग करते हैं। कोएक्सियल केबल की अगर हम बात करें तो इसका उपयोग टेलीविज़न के लिए किया जाता है। कोएक्सियल केबल का उपयोग हम जो है टेलीविज़न के लिए करते हैं। एक मोटा सा वायर आया होता है टेलीविज़न के लिए, वही जो है कोएक्सियल केबल है। तो कोएक्सियल केबल को भी आप लोग देख लीजिए, कोएक्सियल केबल, कोएक्सियल केबल देखिए कुछ इस प्रकार से कोएक्सियल केबल होता है। आ, इस प्रकार से ये बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर आ, दिखाया गया है, इसको आप आसानी से समझ सकते हैं, या फिर इसको भी हम ले सकते हैं, ऐसा नहीं है। This is also very good quality image. आपने ऐसा केबल देखा है कि नहीं देखा है, है ना। देखो एक कॉपर कंडक्टर है, ऊपर में एक इंसुलेटर होता है, फिर ब्रेडेड मेटल कंडक्टर होते हैं, बहुत सारे रेसे रेसे टाइप का, फिर ऊपर में प्रोटेक्टिव प्लास्टिक लेयर रहता है। तो इस प्रकार से ये कोएक्सियल केबल होता है जो कि टेलीविज़न में हम आ, इसको माइक्रोवेव एक्सेस के लिए इसका हम लोग उपयोग करते हैं। आर जे सिक्स थर्टी टू और सिक्सटी फोर बिट का आता है ये आर जे सिक्स। ये वाला जो केबल है ना, ये वाला जो केबल है R J forty six, R J R J six कहिएगा, है ना। आर जे सिक्स में थर्टी टू और सिक्सटी फोर बिट दोनों वर्जन में ये उपलब्ध होता है आर जे सिक्स के रूप में, ठीक। इसे हम कोएक्सियल केबल के नाम से जानते हैं। अंतिम में हम देखते हैं बहुत हाई स्पीड में टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के नियम पर जो काम करने वाला फार्मूला है, जिसके माध्यम से बहुत ही तेज गति से हाई स्पीड डेटा ट्रांसमिशन किया जा सकता है, उस प्रकार के हम वायर्ड मीडिया को फाइबर ऑप्टिक्स केबल कहते हैं। जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन होता है ना, वो फाइबर ऑप्टिक्स केबल के माध्यम से ही आता है। अब देखो फाइबर ऑप्टिक्स केबल किस प्रकार से होता है ये भी आप लोग देख ही लो। फाइबर ऑप्टिक्स केबल किस प्रकार से होता है भाई, fibre optics cable, fibre fibre optic cable है ना।
तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये फाइबर ऑप्टिक्स केबल होता है जनरली, ये आप देख पा रहे हो ये फाइबर ऑप्टिक्स केबल है। ये इसका बढ़िया एग्जाम्पल, यहाँ पर देखो बहुत सारे हैं, आप इसको देख सकते हो। ये इसका बढ़िया एग्जाम्पल के थ्रू इसको बताया है ना, फाइबर ऑप्टिकल मेम्स करके। इसको आप लोग ना गूगल में और सर्च करके बढ़िया देखना। मैं एक आध केबल को यहाँ पर ले आता हूँ ताकि आपके एग्जाम्पल के लिए भी ये हो जाए, आसानी आपको समझने में, है ना। तो ये जो है एक प्रकार का क्या है, फाइबर ऑप्टिक्स केबल होता है। इसमें बहुत ही तेज गति के माध्यम से, तेज गति के माध्यम से डेटा का ट्रांसमिशन किया जा सकता है। तो हमने तीन प्रकार के प्रमुख गाइडेड मीडिया को देखा, जहां पर हम फिजिकल वायर के माध्यम से डेटा का communication करते हैं। ईथरनेट और ट्विस्टेड पेयर केबल जो कि लेन नेटवर्क प्रणाली स्थापित करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। टेलीविज़न में हम ब्रॉडकास्टिंग के लिए मुख्य रूप से कोएक्सियल केबल का उपयोग करते हैं और <coughs> हाई स्पीड इंटरनेट के लिए या हाई स्पीड इंटर इंटरनेट या डेटा ट्रांसमिशन के लिए हम फाइबर ऑप्टिक्स केबल का उपयोग भी करते हैं। तो ये गाइडेड मीडिया के संदर्भ में था। इसके बाद हम लोग बात करना चाहेंगे अनगाइडेड या वायरलेस मीडिया के विषय में। अनगाइडेड या वायरलेस मीडिया, अनगाइडेड या wireless media, unguided और वायरलेस मीडिया, अनगाइडेड या वायरलेस मीडिया। तो अनगाइडेड या वायरलेस मीडिया को हम लोग समझना चाहते हैं, इस टेक्नोलॉजी को समझना चाहते हैं। देखिए, अनगाइडेड या वायरलेस टेक्नोलॉजी को ही हम बेतार माध्यम कह देते हैं। इसे ही हमने क्या कहा है, बेतार माध्यम कहा है। मतलब तार की आवश्यकता ही नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर किसी प्रकार की तार की आवश्यकता नहीं होती है data communication करने के लिए। अब ध्यान देना, यहाँ पर बहुत सारे इसके टाइप्स हो जाएंगे और इन बहुत सारे टाइप्स को हम लोग एक एक करके समझेंगे कि अनगाइडेड मीडिया में कितने टाइप्स होते हैं। एक तो होता है रेडियो वेव ट्रांसमिशन। क्या होता है? Radio wave transmission, radio wave transmission. ठीक, पहला आपने क्या समझा, रेडियो वेव ट्रांसमिशन। दूसरा है माइक्रोवेव ट्रांसमिशन, दूसरा है माइक्रोवेव ट्रांसमिशन, माइक्रोवेव ट्रांसमिशन। तीसरा ध्यान में रखेंगे, तीसरा है इंफ्रारेड ट्रांसमिशन, इंफ्रारेड ट्रांसमिशन।
और चौथा और इंपॉर्टेंट आप ध्यान में रखना, ये है satellite transmission. Satellite transmission, clear. ये सभी जो हैं मुख्य रूप से बेतार माध्यम कहे जाते हैं। कौन-कौन से माध्यम हैं? Radio wave transmission, microwave transmission, infrared transmission और सैटेलाइट ट्रांसमिशन। तो इन चार माध्यमों को सबसे पहले हम देखना चाहेंगे। पहले नंबर पर radio wave transmission. Radio wave transmission जो है ना सर्वदिशात्मक होता है, ओमनी डायरेक्शनल होता है। ओमनी डायरेक्शनल मतलब ये सर्वदिशात्मक होता है, सभी दिशाओं में ये फैल सकता है, सर्वदिशात्मक होता है। रेडियो वेव सर्वदिशात्मक होता है। इस पर इफेक्ट किसका पड़ेगा? Affected, affected by, affected by weather, मौसम का इस पर प्रभाव पड़ता है भाई। अच्छा, इसका यूज कहां पर होता है? मोबिलिटी, मोबाइल टेक्नोलॉजी में इसका हम लोग उपयोग करते हैं। अनगाइडेड या वायरलेस मीडिया में रेडियो वेव ट्रांसमिशन का मोबिलिटी में जनरली उपयोग किया जाता है। यह सभी दिशाओं में इसका सिग्नल स्प्रेड होता है। इसका, इस पर प्रभाव किसका पड़ता है? वीदर का, मौसम का इसका निश्चित रूप से प्रभाव पड़ता है। बहुत ज़्यादा अगर धूल धक्कड़ है, बहुत बदली वगैरह आ गया है, क्लाउडिंग नेचर है, क्लाउडिंग, अ, बादल वगैरह दिख रहा है, तो निश्चित रूप से इसके ट्रांसमिशन में हमको अवरोध उत्पन्न नज़र आता है। लेकिन हम माइक्रोवेव ट्रांसमिशन की बात करते हैं तो माइक्रोवेव ट्रांसमिशन पर भी वीदर का इफेक्ट पड़ता है, लेकिन जो माइक्रोवेव ट्रांसमिशन है यह एकल दिशात्मक होता है। माइक्रोवेव ट्रांसमिशन जो है एकल दिशात्मक होता है, एकल दिशात्मक होता है, है ना। माइक्रोवेव ट्रांसमिशन जो है एकल दिशात्मक होता है, केवल एक ही दिशा में जाता है। इसका फ्रीक्वेंसी 0.3 गीगाहर्ट्ज से 300 गीगाहर्ट्ज तक होता है। 0.3 गीगाहर्ट्ज से लेकर के इसका ट्रांसमिशन जो है 300 गीगाहर्ट्ज तक हो सकता है। क्लियर? अच्छा, इसका उपयोग हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं भाई? तो टेलीविज़न और ब्रॉडकास्टिंग में इसका सर्वाधिक उपयोग हमको नज़र आता है। टेलीविज़न और ब्रॉडकास्टिंग, टेलीविज़न एंड ब्रॉडकास्टिंग, देखो ब्रॉडकास्टिंग और टेलीविज़न में आप लोग जो चलचित्र वगैरह देखते हो एक प्रकार का क्या है, एकल दिशात्मक से संबंधित माइक्रोवेव सिग्नल्स या माइक्रोवेव ट्रांसमिशंस ही होते हैं। इंफ्रारेड जो ट्रांसमिशंस होते हैं ना, ये जनरली छोटे रेंज की दूरी के लिए होता है, जैसे कि वायरलेस रिमोट हो गया। मतलब देखो यहाँ पर एक रिमोट सेंसर लगा हुआ है ना, ये रिमोट सेंसर एक्चुअली में क्या है, इंफ्रारेड ट्रांसमिशन है। ये रेडियो वेव के लिए ही बनाया, एक्चुअली में इंफ्रारेड ट्रांसमिशन के लिए बनाया गया है इसको, है ना। तो इसका उपयोग हम लोग रिमोट में करते हैं, इसका उपयोग हम लोग छोटी दूरी के लिए, स्मॉल डिस्टेंस के लिए, रिमोट इत्यादि में इसका हम लोग प्रयोग करते हैं, है ना। वायरलेस स्पीकर में भी हम लोग इसका उपयोग कभी-कभी करते हैं। वायरलेस स्पीकर, वायरलेस स्पीकर में भी इसका हम लोग उपयोग जनरली कर देते हैं। सैटेलाइट ट्रांसमिशन आप लोग जानते हैं भाई, सैटेलाइट ट्रांसमिशन जो है मुख्य रूप से हम देखते हैं कि फ़ोन, टीवी और इंटरनेट, इन सभी जगहों पर आज हम वायरलेस टेक्नोलॉजी के माध्यम से टीवी, फ़ोन और इंटरनेट, इन सभी जगहों पर हम उपयोग कर सकते हैं किसका, सैटेलाइट ट्रांसमिशन का। और इस प्रकार से ये चार प्रमुख माध्यम हैं जो कि अनगाइडेड माध्यम, अनगाइडेड मीडिया या वायरलेस मीडिया के रूप में हमको नज़र आता है। Radio wave transmission, microwave transmission, infrared transmission और सैटेलाइट ट्रांसमिशन। डायरेक्टली अगर प्रश्न पूछा जाए कि टेलीविज़न और ब्रॉडकास्टिंग के लिए किस प्रकार के ट्रांसमिशन का उपयोग करते हैं तो आप आसानी से आप लोग बता देंगे। माइक्रोवेव ट्रांसमिशन का मोबिलिटी के लिए क-, किसका उपयोग करते हैं, रेडियो वेव ट्रांसमिशन और सैटेलाइट ट्रांसमिशन का। और रिमोट वायरलेस स्पीकर के लिए हम किस प्रकार के ट्रांसमिशन का उपयोग कर सकते हैं, इंफ्रारेड ट्रांसमिशन का उपयोग कर सकते हैं। क्लियर? तो यही आपके प्रश्न बनते हैं एग्जाम में और ये आसानी से आप लोग अब बता पाएंगे। इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण छोटे-छोटे टर्म्स हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं, जो आपको निश्चित रूप से जानने चाहिए। उन महत्वपूर्ण जो फैक्ट हैं उन फैक्ट्स पर ही हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं पाँच मिनट, उसके बाद फिर ये क्लास हम ओवर करेंगे। जैसे कि there are some important facts like Bluetooth, bandwidth, throughput. छोटे-छोटे वर्ड हैं जैसे बैंडविड्थ, ब्लूटूथ अगर मैं कहूं, ब्लूटूथ, बैंडविड्थ, इसके अलावा थ्रूपुट, इसको थ्रूपुट इस प्रकार से लिखिएगा और एक बाउड लिख लेना, बाउड है ना, बाउड लिख लेना, क्लियर। तो इन्हीं टर्म्स पर हम लोग अभी एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करना चाहते हैं स्पेशली ब्लूटूथ पर। देखो भाई, ब्लूटूथ क्या है, एक वायरलेस टेक्नोलॉजी होता है जिसके माध्यम से हम डेटा का ट्रांसमिशन करते हैं। ब्लूटूथ एक प्रकार से क्या है, वायरलेस टेक्नोलॉजी है, वायरलेस communication टेक्नोलॉजी मैं कह सकता हूँ, है ना, वायरलेस communication टेक्नोलॉजी, राइट। वहीं अगर मैं बात करूं बैंडविड्थ की, है ना, वहीं अगर मैं बात करूं बैंडविड्थ की, तो बैंडविड्थ क्या होता है एग्जैक्टली अगर हम देखें तो डाटा ट्रांसफर रेट इंडिकेटर होता है। इसी को हम डेटा ट्रांसफर रेट इंडिकेटर कहते हैं, data transfer rate indicator. Actually में जो डेटा ट्रांसफर रेट इंडिकेटर है ये सीपीएस से इसको काउंट किया जाता है। सीपीएस का मतलब होता है cycle per second, cycle per second, ये एक प्रकार का यूनिट है इसका CPS. Data transmission rate indicator होता है, मतलब डेटा ट्रांसफर जो है किस, कितने साइकिल पर सेकंड में डेटा का ट्रांसमिट हो रहा है उसको हम बैंडविड्थ से समझते हैं। जो मालवेयर होते हैं मुख्य रूप से बैंडविड्थ को ही पकड़ते हैं, बैंडविड्थ को ही खराब कर देते हैं। यानी कि जो डेटा का ट्रांसमिशन है इसको स्लो कर, कंप्यूटर को स्लो होता है। कंप्यूटर स्लो क्यों होता है? बैंडविड्थ को अगर वायरस, अ, इफेक्ट करता है किसी प्रकार का, तो बैंडविड्थ को वायरस इफेक्ट करेगा तो कंप्यूटर का स्पीड क्या हो जाएगा, बहुत ही स्लो हो जाएगा। वहीं अगर हम बात करें थ्रूपुट की, थ्रूपुट एक्चुअली में क्या होता है, ये डेटा ट्रांसमिशन होता है एक प्रकार से, ये एक प्रकार का डेटा ट्रांसमिशन है, इसके माध्यम से हम डेटा का ट्रांसमिशन करते हैं, डेटा का ट्रांसमिशन होता है। डेटा का ट्रांसमिशन सपोज आप देख ले, देख सकते हो, है ना, ये ए टू बी अगर हम देखें तो डेटा का ट्रांसमिशन ए टू बी अगर हम कर रहे हैं थ्रूपुट के माध्यम से, है ना, तो डेटा ट्रांसमिशन में ये बीट पर सेकंड के माध्यम से डेटा का ट्रांसमिशन होता है। कैसा? बीट पर सेकेंड, इसको हम कहते हैं बीट पर सेकंड, याद रखिएगा, इसे हम कहते हैं बीट पर सेकेंड। तो बीट पर सेकंड के माध्यम से, थ्रूपुट के माध्यम से हम डेटा का ट्रांसमिशन इंडिकेट कर सकते हैं, समझ सकते हैं। यानी कि डेटा का जो ट्रांसमिशन कंप्यूटर ए से कंप्यूटर बी तक हो रहा है तो कितने स्पीड में हो रहा है, तो ये बीट पर सेकंड के रूप में इसको ये बताता है। बाउड को भी अगर हम समझने का प्रयास करें, अगर बाउड बाउड को भी समझने का प्रयास करें तो ये भी बीट पर सेकंड में data communication की स्पीड को बताता है। ये data communication की स्पीड को बताता है, data communication के स्पीड को मेजर करता है। और स्पीड को ये भी कैसे करेगा, बीट पर सेकेंड के रूप में, है ना। तो बीट पर सेकेंड के रूप में ये data communication की स्पीड को आइडेंटिफाई करता है, मेजर करता है। तो इस प्रकार से आप समझ पाए हैं कि आ, मुख्य रूप से है ना कि data communication क्या होता है। data communication में मुख्य रूप से जो माध्यम है, चैनल हैं, वो किस प्रकार से होते हैं, इन सभी बिंदुओं पर हम लोगों ने डिस्कस किया, बात किया। उम्मीद करता हूं कि ये लेसन आपको निश्चित रूप से समझ में आया होगा और किस प्रकार के प्रश्न यहाँ से बनते हैं ये भी आपको निश्चित रूप से समझ में आया होगा। इस श्रृंखला में अभी हम और भी क्लासेस लेकर के आएंगे जो कि इस श्रृंखला को कंप्लीट करेगा। सो मिलते हैं नए क्लास में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Have a great day.